आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, CHEMISTRY, PHYSICS और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सॉल्यूशन पाओ। Download now.
Student, welcome to this video of Doubtnut. यहाँ हमें क्वेश्चन दिया हुआ था electronic arrangement of four elements are given below. Electronic arrangement चार एलिमेंट का गिवन है, ठीक है, ए बी सी डी, ठीक है, ए बी सी डी, ठीक है, K L M N, right, 2 8 7। B में क्या गिवन है, 2 8 18 8। सी में क्या गिवन है मेरा 8 1, ठीक है, एंड मेरा यहाँ पे डी में क्या गिवन है 2 8 6, ठीक है। ये मेरे को इलेक्ट्रॉनिक अरेंजमेंट गिवन है, राइट, ठीक है। तो के एल एम एन सबसे पहले हम लोग सेल समझ लेते हैं, राइट। ये मान लेते हैं मेरा न्यूक्लियस है, ये उसके चार अराउंड सेल है, ठीक है, राइट। तो सबसे अंदर वाले सेल को हम लोग नाम देते हैं के, ठीक है, उसके ऊपर वाले को एल, उसके ऊपर वाले को एम एंड उसके ऊपर वाले को एन, ठीक है। के के लिए एन की वैल्यू 1 होती है, 2, n equals to 3 and n equals to 4, right, ठीक है। इसके आगे भी होता है बट हमें इतना ही से अभी यूज है, राइट, ठीक है। तो ये हो गया। अब यहाँ पे मैक्सिमम नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स की अगर मैं बात करूँ, मैक्सिमम नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स, तो ये क्या होता है, maximum number of electrons two N square के इक्वल्स होता है, ठीक है। तो टू इंटू वन का स्क्वायर वन, तो टू, तो के में मैक्सिमम नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स कितना होता है 2, एल में maximum number of electrons 8, M में maximum number of electrons 18 and N में मैक्सिमम नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स 32, ठीक है, राइट। ये मैक्सिमम नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स है इसमें, राइट। तो अब अगर मैं यहाँ पे देखूं तो ई में क्या गिवन है कि ए का के और एल तो फिल है, एम, एम में भी 8 ही इलेक्ट्रॉन्स आते हैं, बट यहाँ पे अगर मैं बात करूँ के में दो ऑर्बिट, एक ऑर्बिट होता है एस, एल में मेरा दो ऑर्बिट हो जाता है एस एंड पी, एम में मेरा तीन ऑर्बिट हो जाता है S P D and N में मेरा चार ऑर्बिट होता है S P and D and F, ठीक है। अब एस में मैक्सिमम नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स की अगर मैं बात करूँ तो एस में 2, पी में 6, डी में 10 एंड एफ में 14। ये हमें हायर क्लासेस में पढ़ना है, राइट, ठीक है। तो ये तो हम लोग यहाँ पे एम में भी मैक्सिमम नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स 8 ही आते हैं, बट इसमें ऑर्बिट ज़्यादा है, एस है, पी है, डी है एंड राइट एम में, तो इसमें डी ऑर्बिटल जब इन्वॉल्व होगा तब मेरा 8 से ऊपर इलेक्ट्रॉन्स जाएगा, वरना 8 ही तक रहेगा, राइट, ठीक है। तो इसमें मैक्सिमम बेसिकली इसमें 3 ऑर्बिट होते हैं, इसलिए एम में 18 इलेक्ट्रॉन्स चला गया, राइट, ठीक है। ये हमें समझना होगा कि इसमें 3 ऑर्बिट हो गए, ठीक है। तो अगर मैं यहाँ पे देखूं ए में, तो ए में बेसिकली ये ए की अगर वैलेंसी की यहाँ पे बात करूँ, वैलेंसी ठीक है। तो ये मेरा क्या करेगा, ए की वैलेंसी क्या होगी, ये एक इलेक्ट्रॉन गेन करेगा या फिर एक इलेक्ट्रॉन ये शेयरिंग से करके अपनी ऑक्टेट को पूरा करेगा, राइट, ठीक है। तो ये इसकी वैलेंसी वन। बी की अगर मैं बात करूं तो इस, ये बेसिकली ऑलरेडी ये वैलेंसी अपना ऑक्टेट कंप्लीट कर चुका है, राइट, तो इसकी वैलेंसी जीरो। अगर मैं सी की यहाँ पे बात करूं तो सी की वैलेंसी वन, ये एक इलेक्ट्रॉन ये लूज करेगा, ठीक है, तो इसकी वैलेंसी वन, राइट। और डी की क्या है वैलेंसी मेरा, ये दो इलेक्ट्रॉन या तो छः इलेक्ट्रॉन अपना ये करेगा, लूज करेगा, या फिर दो इलेक्ट्रॉन गेन करेगा, तो छः इलेक्ट्रॉन लूज करना that is quite tough work, ठीक है। तो ये बेसिकली दो इलेक्ट्रॉन गेन करेगा, तो इसकी वैलेंसी हो गई टू, ठीक है। तो ये मेरी वैलेंसी हो गई, राइट। अब अगर मैं इस एलिमेंट्स को फाइंड आउट करने की बात करूं, यहाँ पे एलिमेंट्स क्या क्या होंगे, राइट। तो ए में अगर मैं बात करूं तो total number of electrons, number of electrons क्या हो जाएंगे ए में, तो eight to ten seven seventeen, ठीक है। तो नंबर ऑफ प्रोटॉन्स भी वही होंगे, ठीक है। तो एटॉमिक नंबर मेरा क्या हो जाएगा, नंबर ऑफ प्रोटॉन्स जो होता है वही, तो ये मेरा क्या हो गया, एटॉमिक नंबर सेवनटीन के कॉरिस्पॉन्डिंग ये क्लोरीन, राइट, ठीक है। ये मेरा क्या हो गया, क्लोरीन हो गया, ठीक है। अब मैं अगर बी की मैं बात करूं तो ए मेरा क्या है, यहाँ पे मैं लिख देता हूं क्लोरीन, ठीक है। अब मैं अगर बी की यहाँ पे बात करूं, बी, तो बी में मेरा नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स क्या है, नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स बी में, तो बी में टोटल नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स की अगर मैं बात करूं तो ये है थर्टी सिक्स, ठीक है, थर्टी सिक्स इलेक्ट्रॉन्स है, राइट। तो नंबर ऑफ प्रोटॉन्स भी थर्टी सिक्स होंगे, ठीक है। तो नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स और प्रोटॉन्स दोनों थर्टी सिक्स है, तो एटॉमिक नंबर क्या हो जाएगा इसका, एटॉमिक नंबर ये भी मेरा थर्टी सिक्स हो जाएगा, ठीक है। और थर्टी सिक्स एटॉमिक नंबर के करस्पॉन्डिंग मेरा कौन सा एलिमेंट है, क्रिप्टॉन, ठीक है, क्रिप्टॉन, राइट। तो बी मेरा क्या है, क्रिप्टॉन है, राइट। तो यहाँ पे मैं लिख देता हूँ कि स्मॉल आर, राइट, क्रिप्टॉन हो गया, ठीक है। अब हम लोग को फाइंड आउट क्या करना है, सी एंड डी, राइट। तो सी के लिए अगर मैं बात करूं यहाँ पे सी के लिए, तो नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स कितने हो जाएंगे सी में, इलेवन, ठीक है। नंबर ऑफ प्रोटॉन्स कितने हो जाएंगे सी में मेरे, इलेवन ही होंगे, इलेक्ट्रिकली न्यूट्रल है, ठीक है। तो एटॉमिक नंबर मेरा क्या हो जाएगा, एटॉमिक नंबर इलेवन, और एटॉमिक नंबर इलेवन के कोरिस्पॉन्डिंग क्या होता है, सोडियम, ठीक है। तो सोडियम that is N A, right. अब हमें डी, तो डी के लिए हमें क्या करना है कि नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स, ठीक है, इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन से ये फाइंड आउट कर लेंगे, तो ये कितने हैं 16, ठीक है। तो नंबर ऑफ प्रोटॉन्स भी 16 हो जाएंगे बिकॉज इलेक्ट्रिकली न्यूट्रल है, ठीक है। तो एटॉमिक नंबर क्या हो जाएगा, एटॉमिक नंबर ये भी 16 हो जाएगा, राइट, ठीक है, एटॉमिक नंबर 16। तो एटॉमिक नंबर 16 के करस्पॉन्डिंग मेरा कौन सा एलिमेंट होगा, तो ये होगा सल्फर, ठीक है, सल्फर दैट इज एस, ठीक है, राइट, एस। अब हमें क्वेश्चन में क्या गिवन है, यहाँ पे क्वेश्चन का फर्स्ट पार्ट में क्या गिवन है, अगर मैं फर्स्ट पार्ट की बात करूँ तो फर्स्ट पार्ट में मेरे को गिवन है कि name the typeof bond formed when A combines with C. जब मेरा ए सी के साथ कंबाइन होगा तो कौन सा बॉन्ड का फॉर्मेशन होगा, ये हमें बताना है, ठीक है। तो ए सी के साथ कंबाइन होगा, राइट, ए, ए पहला क्या है, ए प्लस सी, तो यहाँ पे कोई कंपाउंड बनेगा, मान लेता हूँ एक्स बनता है, राइट, तो एक्स में बॉन्ड कौन सा है, राइट, बॉन्ड कौन सा है ये बताना है, ठीक है। तो ए मेरा क्या है, क्लोरीन, ठीक है, और ये N A plus N A से रिएक्ट होगा तो यहाँ पे ये फॉर्म करेगा N A C L, right. तो एन ए सी एल में मेरा कौन सा बॉन्ड प्रेजेंट होता है, आयनिक बॉन्ड, राइट, तो इसमें आयनिक बॉन्ड प्रेजेंट होता है, ठीक है। तो मेरा फर्स्ट का आंसर यहाँ पे क्या हो जाएगा, अगर मैं वन का आंसर की बात करूं तो वन का आयनिक बॉन्ड, ठीक है, यहीं पे मैं आंसर टू भी लिखूंगा, राइट, आयनिक बॉन्ड है, ठीक है, आयनिक बॉन्ड, और यहीं पे मैं आंसर टू भी लिखूंगा। तो सेकंड पार्ट है क्वेश्चन का, which of the four element is an inert gas, इसमें से कौन सा मेरा inert gas, राइट, तो जिसका ऑक्टेट कंप्लीट है वही मेरा inert gas होगा, ठीक है। तो ऑक्टेट किसका कंप्लीट है, क्रिप्टॉन का कंप्लीट है, राइट, तो क्रिप्टॉन inert gas, राइट। तो इसमें से कौन सा चार एलिमेंट्स में से inert gas है, तो बी, राइट, बी कौन सा एलिमेंट है मेरा, क्रिप्टॉन, ठीक है, क्रिप्टॉन, यही मेरा क्या है, inert gas है, ठीक है। अब मैं थर्ड की अगर मैं बात करूँ, थर्ड क्वेश्चन में, तो थर्ड में क्या गिवन है, write the formula of compound formed between C and D, ठीक है। सी और डी के बीच में जो कंपाउंड बन रहा है, सी मेरा क्या है, सोडियम है, एंड डी मेरा क्या है, एस है, ठीक है। तो सोडियम सी और डी के बीच में, तो सी की वैलेंसी की अगर मैं बात करूँ तो अभी मैंने वैलेंसी इधर फाइंड आउट करी थी यहाँ पे, तो सी की वैलेंसी कितनी है, वन है, राइट। डी की मेरी वैलेंसी कितनी है, टू है, ठीक है। तो अगर मैं इसको क्रॉस मल्टीप्लाई कर दूं वैलेंसी से तो ये क्या हो जाएगा, सी टू डी, ठीक है। और हम लोग इसको ये भी बोलेंगे सी क्या है, एन ए है, तो N A to S, right, ठीक है, सी टू डी या फिर एन ए टू एस, ठीक है, ये हो जाएगा, राइट। तो ये क्या हो जाएगा मेरा सी टू डी, और अगर हमें इसका नेम जानना है तो ये नेम से क्या हो जाएगा मेरा, N A two S, ठीक है। तो मेरा फाइनली करेक्ट आंसर क्या है, यही है, राइट। ये मेरा फाइनली करेक्ट आंसर है इस क्वेश्चन का, राइट, ठीक है। तो इस क्वेश्चन का मेरा फाइनली करेक्ट आंसर यहाँ पे यही है। Thank you.
Class 6 से 12 से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।